हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कुकर में कच्चे आलू मटर टमाटर की बहुत ही यम्मी सब्जी लेकर आई हूँ। एक बार आप इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो आइए हम ये कच्चे आलू मटर टमाटर की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच मीडियम साइज़ के कट किए हुए कच्चे आलू लिए हैं, तीन मीडियम साइज़ के कट किए हुए टमाटर और एक स्मॉल बाउल हरी मटर का लिया है। एक कुकर गैस पे रखती हूँ, इसमें मैं वन फोर्थ स्पून ऑयल डाल देती हूँ और मैं ऑयल को गर्म होने देती हूँ। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें मैं हाफ टेबल स्पून जीरा डाल देती हूँ और जीरे को चटकने देती हूँ। जैसे ही जीरा भुन जाए, हल्का सा चटक जाए, उसके बाद इसमें मैं एक पिंच हींग डाल देती हूँ। हींग डालने के बाद इसमें मैं काली मिर्च डालती हूँ। तो ये मैंने 10 से 12 काली मिर्च ले ली है, साबुत काली मिर्च, वो मैंने इसमें डाल दी है। इसके बाद तीन से चार लौंग डाल देती हूँ इसमें और इन सबको थोड़ा सा चलाते हुए भून लेती हूँ। अब मैंने एक हरी मिर्च ली है जिसे मैंने बारीक कट करके रखा था, वो इसमें मैंने डाल दी है और हरी मिर्च डालने के बाद भी इसको थोड़ा सा मैं भून लेती हूँ। ये हमारी ये ये जो हरी मिर्च है, जीरा है, काली मिर्च है, सब भुन गई हैं। तो इसके बाद इसमें अब मैं डालती हूँ आलू। जो मैंने कट करके कच्चे आलू लिए थे वो मैं इसमें डाल दूँगी और आलू के बाद इसमें मैं टमाटर भी डाल देती हूँ साथ में ही और इन दोनों को थोड़ा सा मैं कुक करती हूँ, भून लेती हूँ। ऐसे करने से क्या होता है कि हमारी आलू मटर टमाटर की जो हम सब्जी बना रहे हैं वो बहुत टेस्टी बनकर आती है। तो थोड़ा सा पहले मैं आलू और टमाटर को कुकर में इसी ऐसे ही भून लेती हूँ। जैसे हल्के हल्के मेरे ये भुन गए हैं हल्के हल्के से, तो इसमें अब मैं डाल दूंगी हल्दी पाउडर। अभी सिर्फ मैं हल्दी पाउडर डालती हूँ, थ्री फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दिए, बाकी मसाले मैं बाद में डालूंगी। और हल्दी पाउडर डालने के बाद इन्हें दोबारा से खूब अच्छे से मैं भून लेती हूँ। इस सब्जी में खासियत यही है, जितना अच्छे से आप आलू टमाटर वगैरह को भूनेंगे उतनी टेस्टी सब्जी बनकर आती है। तो यहाँ पे मैंने इनको भी अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसमें बाकी के मसाले भी ऐड कर दूँगी। तो बाकी मसालों में सबसे पहले मैं डाल देती हूँ लाल मिर्च पाउडर। तो ये मैंने हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च डाल दी इसमें। इसके बाद हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर इसमें डाल देती हूँ और हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर के बाद इसमें वन फोर टेबल स्पून अमचूर पाउडर इसमें डाल दिया है और हाफ टेबल स्पून नमक और स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं। इन सबको अभी डाल के अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और इसे भी थोड़ा सा और भून लेती हूँ ताकि मसाले भी भुन जाएं। गरम मसाला हम एंड में डालते हैं, अभी एंड अभी नहीं डालते। ये हमारे सारे मसाले भी आलू के साथ अच्छे से भुन गए हैं। इसमें आप क्या करूँगी, थोड़ा सा पानी डालती हूँ, ज़्यादा नहीं, हमें वैसे तो पतली सब्जी ही बनानी है, लेकिन अभी हम थोड़ा सा पानी डाल के आलू और टमाटर को इसमें थोड़ा कुक करेंगे। कुक कैसे करेंगे, हमें सीटी नहीं लेनी है। अभी क्या करेंगे, हम सिर्फ कुकर का ढक देंगे, सिर्फ ढकेंगे, इसे लगाएंगे नहीं अच्छे से, और इसे एक दो मिनट के लिए ढककर कुक करेंगे ताकि जब तक कि हमारे पानी में उबाल ना आ जाए अच्छे से, इससे क्या होता है, आलू हमारे थोड़े जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। और जैसे कि हम अभी मटर नहीं डाली, अभी हम हरी मटर भी डालते हैं। अब हम हरी मटर इसमें डाल दे रहे हैं। हरी मटर हमारी जल्दी बॉईल हो जाती है, जल्दी सॉफ्ट हो जाती है, इसलिए हमने थोड़ी बाद में डाली है। पहले हमने आलू को टमाटर को खूब अच्छे से पका लिया था। अब मटर को भी इसमें मैंने खूब अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं पानी और डाल दूंगी, थोड़ा और पानी डाल दूंगी। इसे जितनी गाढ़ी पतली आप सब्जी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से मैं इसमें पानी डाल दूंगी। एक बार इसे खूब अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ। अब मैं कुकर का ढक्कन लगा दूंगी, इसको बिल्कुल बंद कर दूंगी और इसमें अब बस मेरे को एक सीटी लेनी है। क्यों? क्योंकि मैंने आलू को पहले ही कुक कर लिया है, मटर हमारी जल्दी से कुक हो जाती है। एक सीटी आने के बाद गैस को बंद कर दिया और इसका जब प्रेशर निकल गया तो मैंने ये कुकर को खोल कर देखा और देखिए मेरी ये सब्जी जो है यमी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। अब मैंने गैस दोबारा पहले बंद कर दी थी, जैसे कुकर के टाइम जब सीटी आ गई थी, अब मैं दोबारा इसे ऑन कर लेती हूँ और इसमें अब मैं डाल दूंगी वन फोर टेबल स्पून गरम मसाला। गरम मसाला हम एंड में ही डालते हैं, इससे हमारी सब्जी का फ्लेवर बहुत अच्छा रहता है। और गरम मसाला डालने के बाद इसे खूब अच्छे से मिक्स करती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ कि मेरे आलू एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। ये फॉक की मदद से मैं आपको दिखा रही हूँ, एकदम कुक हो चुके हैं, मतलब हमारे बिल्कुल एक सीटी में ही कुक हो जाते हैं। जिस तरीके से मैंने बनाई, अगर आप ऐसे बनाते हैं तो एक बार मैं आपको कुकर में भी दिखा देती हूँ। आलू एकदम गल गए हैं, मतलब बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, जिस तरीके से हमें चाहिए थे। देखिए एकदम प्रेस होने पर अच्छे से प्रेस हो जा रहे हैं। तो ये तो हमारी हो गई तैयार सब्जी। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, हम तो गैस को तो बंद कर देंगे और इसमें लास्ट फाइनल डाल देंगे धनिया पत्ती की गार्निशिंग करने के लिए। तो धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए मैंने डाल दिया। मेरी aloo matar tamatar ki sabji cooker में बिल्कुल बनकर तैयार है। इसको अब मैं सर्व करती हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। कैसी लगी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। जाते जाते वीडियो को Like ज़रूर कीजिएगा। अब मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।